क्या आपने किसी मंदिर में इतनी सारी लाखों में नहीं करोणों में चोटी घंटियों से लेकर विसाल घंटे देखें क्या आपने कभी ऐसा मंदिर देखा है जहां पे तुरंत नियाय मिलता और जहां पे लोग अपनी अरजी पेपर पर लिखकर लटका देते हूं और जहां के देवता प्रते करजी को पढ़कर नियाय करती हूं तो बने रहे इस वीडियो के साथ हम आपको बताएंगे ये मंदिर कहां इस्तित है और यहां पे कैसे पहुँचा जा सकता है दोस्तो आज मेरा मुक्तेश्वर में दूसरा दिन है और आज मैं आपको ले चलूँगा एक ऐसे मंदिर जिसको लोग नियाय का मंदिर भी कहते हैं मैंने अभी जो बस पकड़ी है वो मुक्तेश्वर से साड़े आट वजे भवाली के लिए चलती है भवाली से नियाय का मंदिर जिसको हम घोराखाल मंदिर और घंटिवाला मंदिर कहते हैं अगर आप पबलिक कन्वेंस से आ रहे हैं तो मंदिर पहुँचने के लिए सबसे पहले आपको पहुँचना पड़ेगा भवाली जो की नैनी ताल से 12 किलोमीटर दूर है अगर आप नैनी ताल से आ रहे हैं तो आपको तली ताल टेक्सी स्टेंड से सेरिंग टेक्सी मिल जाएगी और भवाली से मंदिर के लिए आपको सेरिंग टेक्सी 30 रुपे पर हेट के हिसाब से मिल जाएगी जैसा कि मुक्तेस्वर से मैं भवाली के लिए बीना कुछ खाए ही निकल गया था और यही सोच के निकला था कि मंदिर में दर्सन करने के बाद ही कुछ खाऊंगा भवाली पहुँचके सुपर मार्केट से मैंने कुछ खाने पीने की चीजे खरीद ली और टेक्सी पकड़ के पहुँच गया मननतों वाले मंदिर अस्थानिय लोगों के अनस्वार खोड़ा खाल मंदिर में गोल्जू देवता की अस्थापना का स्रिय महरा गाउं की एक महिला को माना जाता है यह महिला वर्सो पूर्व अपने परजुनों द्वारा सताई जाती थी उसने चमपावत अपने माई के जाकर गोल्जू देवता से न्याय हेत्व साथ चलने की प्रात्ना की इसी कारण गोल्जू देवता उस महिला के साथ खोड़ा खाल मंदिर में बिराजे गोल्जू देवता उन मंदिर में अपनी अपनी मनते कागज और पत्रों में लिखकर एक अस्थान पर टांगते हैं और माना जाता है कि गोल्जू देवता उन मनतों में अपना न्याय देकर भकतों की पुकार सुनते हैं और जब मनते पूरी हो जाती हैं तो लोग उपहार के रुप में घंटियां चड़ाते हैं यहां ऐसी भी मान्यता है अगर कोई नौ बिवाही जोड़ा इस मंदिर में दर्सन के लिए आता है तो उसका रिस्ता साथ जन्मों तक बना रहता है उत्राखंड के अल्मोडा और नैनी ताल जिले के घोड़ा खाल मंदिर में इस्थित गोलु देवता के मंदिर में एक पत्र भेजकर ही मुराद पूरी होती है गोलु देवता लोगों को तुरंथ नियाय दिलाने के लिए भी प्रसिद्ध हैं यहाँ पहुँचके काफी सुकून महसूस हुआ मन यही कह रहा था कि घंटों इस मंदिर में बैठे रहें जैसा कि आप देख सकते हैं कोई अपनी मननत पूरी होने पे घंटा चड़ा रहा है लोग अपनी सरद्धा के अनुसार छोटी घंटियों से लेके बड़े घंटे तक इस मंदिर में बांगते हैं सज बोलू तो मेरी भी एक मननत थी उसी के पूरा होने पे मैं वहाँ पे घंटी चड़ाने गया था वहाँ लगबग 2-3 घंटे बैठने के बाद मैं निकल गया अपने अगले पड़ाओ की तरफ जिसकी वीडियो आपको जल्द ही देखने को मिलेगी अगर आपने इस वीडियो को यहां तक देख लिया है तो प्लीज लाइक सेर सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद